वेलकम टू चैनल टेक मेकानिकल अनिलेक्टिकल भाबा एक्टोमिक रिसाच सेंटर बी ए आर्ची का तरफ से जो रिकूडमेन निकल के आया था stipend retaining category 2 post पर ITA student के लिए इसका return examination completed हो गया 25 सेटिंबर 2021 इसमें अपका preliminary test और advanced test दोनों completed हो गया है advanced test का complete paper का это analysis मैं अपना youtube channel पर कर दिया हूँ तो जो भी student इस examination को attend किये है वो सबी student वीडियो देख लेना तो अप लोग को पता चल जाएगा, अप लोग को advanced test में कितना max आने वाला है और अगर अगर अप लोग का IG car या VECC में examination है तो अप लोग के लिए भी a class बहुत ही helpful होने वाला है preliminary exam में अप लोग को pass कराया हुआ या नहीं हुआ तो इसमें अप लोग को doubt है लेकिन कुछ कुछ center में अप लोग को बताया गया था कि सभी को preliminary exam में pass करा दिया गया है तो अप लोग second stage exam दे सकते हैं तो इसमें मेरा भी doubt है क्योंकि complete इसमें information भी नहीं मिला है कि अप लोग का preliminary exam और advanced exam एक साथ ले लिया है इसका मतलब क्या preliminary exam पास करने के बाद ही अप लोग का advanced paper दिखा जाएगा कि नहीं इसमें भी कोई confirmation नहीं है तो preliminary examination में आप लोग को कितना marks मिलेगा आज का paper analysis देखके भी आप लोग को पता चल सकता है तो total आज 33 plus question में collect कर पाया हूँ क्योंकि इसका paper बहुत ही hard आया था इसलिए maximum student को maximum question याद नहीं है सभी student को बहुत बार request करने का बाद सभी student का तरफ से 4-5 question कभी किसी का पास 7-8 question और किसी का पास 2-3 question ऐसे करके collect करने का बाद 33 plus question मैं collect कर पाया हूँ जो आज का classes में मैं आप लोग को provide करने वाल हूँ तो आप लोग देख लेंगे तो आप लोग को पता चल जाएगा कि हाप लोग को कितना कितना question सही हुआ है तो आप लोग advanced test लिए जा सकते कि नहीं इधर भी आप लोग को पता चल सकता है ठीक है question answer discuss करने से पहले सबी student से मेरा request है जो भी student आज मेरा चैनल में नहीं है सबी student चैनल को जोरो subscribe कर रखना आने वाला हाट technical job का अप लोग को सबसे पहला notification मिल जाएगा मेरा चैनल से पहला question आप देख सकते the dimensional formula of electric flux is electric flux का dimensional formula क्या होता है M to the power 1, L to the power 3, T to the power minus 3, I to the power minus 1 ओके next question a convex lens is dipped in a liquid whose refractive index is equal to the refractive index of the lens then its focal length will be इसका राइटान सा हो जागा becomes infinity ठीक है next question number 3 the degree of polynomial is x square plus 5x plus 20 तो ऐसे आप लोग को एक equation दिया गया था इसमें आपको degree of polynomial आप लोग को पूछा गया था तो ए आप लोग को पहले ही मैंने समझा दिया था degree of polynomial मतलब कि x का जो maximum power होता है ओही हो जाता है degree of polynomial ठीक है तो इसमें x का maximum power है 2 ठीक है अगर ऐसे अगर question में रहता है x cube plus x square 5x plus 20 ठीक है तो x का maximum power क्या होता 3 होता तब degree of polynomial हो जाता 3 ठीक है तो ऐसे और एक question भी पूछे गया था degree of polynomial से ओके next question number 4 which is the largest uranium producing country in the world बिस्व में सबसे ज़्यादा uranium उत्पादक देश कौन सा है ये भी question एक अपलोग को class में मैंने बता दिया था जो bark special मैंने class पोभाइड किया था उसमें अपलोग को just nuclear power plant related question मैं discuss कर दिया तो उसमें मैंने अपलोग को बता दिया था जागिस्तन इस दराइट अंसर हो जाएगा ठीक है तो बिस्व में सबसे ज़्यादा uranium उत्पादक देश होता है कर जागिस्तन next question number 5 a circle is having a radius of 21 centimeter and angle of 60 degree what is the arc length तो एक circle का arc length निकालने के लिए बोला arc length निकालने का क्या formula था 2 pi r into theta बटा 360 degree 2 इसका बद pi का value क्या होता है 22 बटा 7 इसका बद r का value क्या हो जागा 21 और theta का value क्या दे दिया है 60 degree बोल दे निचे 360 कटने का बद आप लोगो 22 centimeter आ जाएगा arc length ok next question number 6 देखो question इस type का ही आ सकता है एक दो value भी change हो सकता है क्योंकि सबी student ने memory based question भेजा है आसा नहीं कि exact question paper हमको मिल गया है उससे हम typing करके आप लोग के लिए लाया हूँ ऐसा नहीं है memory based question है अगर आप लोग इस process में करे हैं तो आप लोग को right answer हो जाएगा ok next question number 6 the volume ratio of cylinder and cone is cylinder और cone का volume ratio क्या होता है सबसे पहले आप लोग के formula लागाना पड़ेगा volume का formula क्या हो जाएगा तो जब लोग formula लागे तो pi r square h pi r square h कर जाएगा तो पहले 1 is due 1 बटा 3 होगा तो इसको अगर 3 से अगर multiple करें तो क्या हो जाएगा तो 3 is due 1 हो जाएगा 3 is due 1 is the right answer हो जाएगा next question number 7 what is the name of the process of coating of zinc on a mild steel मेदू इस पात का उपो zinc का coating करने का process को क्या बोलते हैं galvanizing process कहते हैं यह आप लोग का trade theory से पूछा गया था next question number 8 tsunami can be caused due to tsunami होने का कारण क्या होता है actually earthquake होता earthquake अगर option में था तो right answer हो जाएगा अगर sea water earthquake तो तब भी right answer हो जाएगा ओके तो जितना भी question मैंने collect कर पाया हूँ आप सभी का help का help का बज़े से मैं कर पाया हूँ तो सभी student को मेरा तरफ से thanks है आने वाला दिन में भी ऐसे अगर अगर अप लोग को कोई भी exam होता तो उसका memory based question मैं बोलने से पहले अप लोग भेज दो ना क्योंकि यह सभी के लिए helpful हो तो अप लोग अभी पता चाल जाता है कि कितना marks आप लोगों आने वाला है ओके next question number 9 Indus river is originated from Indus river मतलब क्या होता है Sindu river is originated from Sindu river कहां से निकलता है तिबबत प्लेटिव से निकलता है तो तिबबत इसदर राइट अंसर हो जाएगा ओके next question number 10 इस question को लेके थोड़ा सा doubt है किमकि अलग-अलग student ने अलग-अलग typing करके भेजा है तो actually जो question पूछा गया था NPCI National Payments Corporation of India Limited द्वारा जो UPI payment system को develop किया गया था तो actually उसका नाम हो जाएगा वीम ठीक है तो B-H-I-M is the right answer हो जाएगा तो नोट बंदी का टाइम NPCI द्वारा जो UPI payment system develop किया गया था उसका नाम है वीम ओके next question number 11 ये boat goes 13 km per hour in the direction of the stream and 7 km per hour against the direction of the stream what will be the speed of the boat in steel water तो boat and stream से question पूछा गया था इसमें आपको बोला है direction of the stream मतलब होता है downstream और against the stream मतलब होता है upstream ठीक है तो जब भी बोलेगा speed of boat in steel water तो इसका फोर्मूला क्या होता है half upstream plus downstream होता है ओके तो half upstream plus downstream क्या हो जाएगा 13 प्लास 17 बाटा 2 हो जाएगा 10 km per hour तो speed of boat in steel water हो जाएगा 10 km per hour तब हो जाएगा हाप डाउन स्टीम मैनास आप स्टीम हो जाएगा ओके तब कितना हो जाताら 13 मैनास सेवे कितना होता है 6 होता ह्सेवा्टा टू बनत हो जाता तो इल्टीन हो जाता मैं next question number 10 आप देख जाकते है, hottest planet in the solar system, solar system का सबसे ज़्यादा hottest, सबसे ज़्यादा गड़म planet कौन सा होता है, venus is the right answer हो जाएगा, next question number 13, a fuse oil should have, एक fuse oil का property क्या होना चाहिए, high resistance और low melting point का property होना चाहिए, next question number 14, pi is a, pi होता है, एक irrational number, ठीक है, तो उसमें पुछागा था, rational number या irrational, तो irrational is the right answer हो जाएगा, next question number 15, ratio of triangle, side is 4 is to 9, then the ratio of that area, एक triangle का ratio क्या दीद है, similar triangle का ratio 4 is to 9 दीदिया है, जो side है, उसका ratio 4 is to 9, तो area क्या हो जाएगा, area भी उसका square हो जाएगा, इसका भी square हो जाएगा, उसका भी square हो जाएगा, ओके, तो 4 square is to 9 square, तो 16 is to 81 is the right answer हो जाएगा, next question number 16, triangle whose two sides are equal length, जो triangle का 2 side equal length हो, तो उसको क्या बोलते है, उसको बोलते है, आईसोस class triangle, ओके, समध्दी बाव अत्रीबूद जि the value of x is, तो ऐसे total 2 question पूछा गया था, तो x का value निकलने के लिए आप लोगों को बोला था, तो ऐसे आप लोगों को middle term करना पड़ेगा, इसका बाद आप लोगों को आ जाएगा, x का value आ जाएगा, minus 3 और minus 2 आ जाएगा, ओके, तो ऐसे ही question लिख के भेजा था हो, तो इसका ह इस अब से मैंने set किया हूँ, ओके, next question number 18 आप देख सकते हैं, which app was developed by NPCI during note band struggle, तो एही question पूछा गया था, तो दो स्टूडे ने अलग अलग question भेजा था, तो actual question एही पूछा गया था, तो whom is the right answer हो जाएगा, next question number 19, catalyst is used to, catalyst का इस्तमान आप लोग क्यों करते, for altering the velocity of the reaction, ओके या आप बोल सकते, speed of the chemical reaction, chemical reaction का speed को बढ़ाने के लिए हम लोग catalyst का इस्तमाल करते हैं, next question number 20, which metal reacts with sunlight, तो एक student ने वेजा, which metal reacts with sunlight, और एक student ने बोला है, which metal shining like salt, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, हमको भे मालूमने, actual question क्या है, वो इस समझ में नहीं है, लेकिन इस step के question पूछा आप लोगो गया था, तो जो भी student का IG कार और VECC में examination, वो सभी student का concept idea आप लोगो देने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं, और जो भी student ने exam दे के आया है, आप लोगो maximum question का answer मैं आप लोगो दे दूंगा, इस वीडियो में, okay, next question number 21, if a smaller cone, dia of 10 meter is melted and make a bigger cone of diameter 20 and height is 10 mm, then find the radius of the smaller cone, तो दो संकु है, एक छोटा सा संकु है, जिसका diameter 10 mm है, okay, और उसका height पताया नहीं गया है, उसको पिगला के हम लोग एक बड़ा cone बनाया है, बड़ा संकु बनाया है, जिसका diameter 20 है, तो उसका height तब 10 mm, 10 meter हुआ है, तो पहला जो smaller cone था, उसका height कितना था, ओई नि इसका बाद 1 by 3 pi, 1 by 3 pi कट जाएगा, इसका बाद pi r square h, और इधर r square h रहा जाएगा, इसका बाद आपको r का value देना पड़ेगा, इधर r का value और h का value अप लोग को देने का बाद h इधा निकल के आ जाएगा, तो smaller जो cone है, उसका height आजएगा 40 meter, ओके, next question number 22, what is the function of using H2SO4 in batteries, battery में sulfuric acid इस्तमाल करने का मतलब क्या होता है, तो इसका right-hand सरो जाएगा, एनोट का रूप में oxidation का का काम करता है, H2SO4, next question number 23, find the area of sector of circle having radius of 30 meter and angle of sector is 40 degree is, एक circle है, circle का sector का छितोफ़ निकलने के लिए अपनों को बोला है, तो area निकलने का formula क्या होता है, pi r square into theta बटा 360 degree, तो pi का जाएगा 3.14 और r का जाएगा radius आपको देना पड़ेगा 3 into 3, इसका बाद theta is equal to 40 degree बटा 360, काटने का बाद 3.14 cm2 is the right answer आ जाएगा, ओके, next question number 24, polyamide example, polyamide का example पूछा था, तो nylon इसमें right answer हो जाएगा, next question number 25, what is the relation between the temperature and resistivity in non-metal, non-metal में temperature और resistivity का बीच में relation क्या होता है, तो actually इसका option क्या था, option किसी ने भेजा नहीं है, इसलिए इसका answer भी मैं नहीं दे पाड़ा हूँ, क्योंकि non-metal का अंदर generally क्या होता है, उसमें current flow नहीं होता, तो graphite होते एक ऐसा non-metal जिसका अंदर से current flow होता है, okay, next question number 26, a cone of dia dash is melted and making 15 spare, what is the radius of the spare, तो एक question भेजा था, same to same type का question है, लेकिन इसका exact value क्या था, ओ, पता नहीं है, तो इसमें एक डाय आप लोगो बताया गया था, तो एक संकु का डाय आप लोगो बताया दिया गया था, इसमें आपको बोला था, इसको पिगला के 15 spare बनाना है, तो spare का जो छोटा आप लोगो बनाते है, 15 spare उससे बनाते है, तो एक एक spare के radius कितना हो जाता है, तो एक question पूछा गया था, ओके, next question number 27, in which part of body, pepsin and trypsin are found, तो pepsin और trypsin, body का कौन सा पार्ट से निकालता है, तो pepsin हम लोगो दिखाया जाता है, gastic juice में, ओके, और जो trypsin होता है, वो pancreas में ह होता है, समझ में आग है, next question number 28, तो ऐसे आप लोगों के एक बोला था, x square plus 18x plus 45, तो आप लोगों के इसे middle term factor करना पड़ेगे, इसका बाद x का value आ जागा minus 15 minus 3, ओके, next question number 29, ये boat goes in the direction of the flow 20 km in 2 hours, direction of the flow मतलब क्या होता है, वो होता है downstream, तो downstream में आप लोगो को क्या करना आप देख सकते है, distance दे दिया, time दे दिया, तो speed up flow को कैसे निकलना पड़ेगे, distance बटा time, तो 10 km per hour हो जाएगा downstream, ओके, इसका बाद आपको बोला है, against the steam, 4 km in 2 hours, तो upstream में क्या हो रहा है, 4 km जा रहा है, only 2 घंटा में, तो आप लोगों को divide करने का बाद क्या जाएगा, 2 km per hour आप stream, तो इसमें आपको बोलाए, speed of boat in steel water, steel water में boat का speed कितना हो जाएगा, तो आप लोगों मैं formula बता देओ, half plus, 10 plus, half into 10 plus 2 आजाएगा, total 6, तो 6 km per hour आजाएगा, steel water में boat का speed, okay, next question number 30, ऐसे question पूछा गया था, which number is divisible in 1 to 10 number exactly, एक ऐसा number है, जिसको हम लोग 1 से 10 तक जितना भी तो इसे हम लोग divide कर सकते हैं, तो ओ होता है, 2520, okay, next question number 31, arithmetic progressions, अप लोग को question पूछा गया, बोला, if third times of the third number of an AP is equal to the five times of the fifth term of the AP, then find the eighth term of the AP is, तो अप लोग को क्या बोला गया, first time अगर ये अप लोग लिख लेते हैं, तो third time क्या हो जाएगा, उसका साथ हम लोग 2D add कर सकते क्योंकि और दो time add होगा, तो क्या हो जोगा, third time हो जाएगा, और ऐसे अगर first time ये होता है, तो fifth time क्या हो जाएगा, ये plus 40 हो जाएगा, okay, तो इन दोनों को क्या बोला है, जो third time है, उसका three times, तो three into A plus 2D, और जो fifth time है, उसका fifth time, तो आप देख सकते कर दिया, इसका बात आप जब भी करेंगे, तो अप लोगों को आ जागे, इसका बात क्या आ जागा, A plus 70, ये होता है, पहला term, उसका सथ 70 मतलब क्या होता है, total हो जाता है, 8 term, तो 8 term का क्या value आ रहे है, 0 आ तो ये अप लोगों को निकलने के बोला है, तो arithmetic progression में 8 term का value आ जागा, 0, okay, next question number 32, sum of natural number and odd number is equal to k, find the value of k, तो ऐसे question पूछा गयता है, लेकिन इसका exact question क्या था, कुछ भी समझ में नहीं आया है, ओके तो इस related जो भी question आता है, आने वाला दिन में जो भी exam होता है, आप लोग इस type का question देखके जरूर जाना, ओके, next question number 33 आप देख सकते हैं, इसमें आपको बोला था, एक रंबोस है, रंबोस का diagonal दोनों था, एक 12 cm और 16 cm, इसका एक एक side का length निकालने के लिए बोला था, तो रंबोस का each and every side का length होता है, समान, ओके, तो जब भी एक दोनों diagonal intersect करता है, जब भी intersect करने का बाद क्या होता है, इसमें इस 90 degree बना आता है, तो जब इसका value आप लोग नि समान होता है, ओके, next question number 34, एक ऐसा question पूछा गया था, यह probability 0, then, impossible event जब होगा था, probability 0 हो सकता है, ओके, तो probability से 2 question पूछा गया था, लेकिन question क्या था, ओकिसी ने भेजा भी नहीं है, ओके, तो probability से अप लोग को भी देखके जाना पड़ेगा, specially बार का exam में, ओके, next question number 35, और यह आज का class का last question, ऐसे एक अपनों को periodic table से question पूछा गया था, तो किसी ने बोला था, 108 number element का नाम पूछा था, यह कितना element है, ओक पूछा था, तो 118 element है, last element का नाम है, organization, ओके, तो exact क्या question था, ओभी किसी ने भेजा नहीं है, जितना तक, आप मेरे से हो पाया, मैं उतना ही question अपनों के लिए collect करके, इस class में provide क्या हूँ, वीडियो पसंद है, तो at least like, comment कर देना, और जितना हो सके, वीडियो को share कर देना, सभी दोस्त का था, सभी ग्रूप में, आज के लिए तना ही, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टाटा, बाई बाई